हल ए इस फ्रेंटs, वेल्लकम तो मैई चैनल, मैट्सच चलिविड़ु में देखतें है इस चप्टर गेट, पॉलिनोमियल का ब्रें टेसरत कोशन नमबर 1 देखतें, क्या लोड़ना है? डिवाइड तो हमको क्या करना हैu हैं? इहां पर डिवाइड करना है तो हम इसको 2 यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ हम कह सकते हैं, कि अगर यहाँ पे 5 लिखा है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, root 5 into root 5 ठीक है यहने इस तरह लिखा है तो आप इस तरह लिख सकते हैं ठीक है और इस तरह लिखा है तो आप इस तरह भी लिख सकते हैं दोलों तरीके से आप लिख सकते हैं ठीक है अब आपके मन में यह डाउट को रहा हुआ है root 2 into root 2 यहाँ पर 2 कैसे हो जाता है छेलेट बर आपको गहीं समझा जैता हूं इसको यहाँ पर कैसे हो जाता है देकिए आपर root 2 लिखा है तो हम इसको लिख सकते है 2 power 1 by 2 लिख सकते हैं इसको तो फिक है यह इसका value कितना होताicon 1 by 2 और into इसका भी लिख सकते है 2 1 by 2 ठीक है अब यहाँ पर base हमारा same है तो हम power को यहाँ पर plus कर सकते हैं ठीक है तो कर देते हैं 2 1 by 2 plus 1 by 2 ठीक है कितना हो जाएगा 2 इसको solve करते हैं हो जाएगा 2 by 2 यह हो गया cut कितना बचा है हमारा 2 बचा ठीक है तो आपको समझ में आ गया हो कि root 2 into root 2 2 यहाँ पर कैसे होगा ठीक है तो आपको ध्यान देना है कि अगर root into root लिखा है तो जो value होगा वहाँ से root हट जागा है root 2 into root 2 2 हो जाएगा और अगर यहाँ पर 2 लिखा है तो हम इसको इस format पर भी लिख सकते हैं यहीं कि इसको हम इस तरह लिख सकते हैं इसको हम इस तरह लिख सकते हैं ठीक है तो अगर आपने इतना समझ गया है तो आप divide करना आपके लिए असान हो जाएगा चलि स्टार्ट करते हैं इस डिवाइड हमें हापे पहले इसको मिटा जेते हैं ठीक है चलिए दिखें यहां पर क्या लिखा है माइनस 39 x to the power 4 by root 13 x square यहां पर लिखा है ठीक है पहले हम इसको divide के format में लिख लेते हैं माइनस 39 x to the power 4 by root 13 x to the power 2 यहां पर ज़्यां दिएगा यहowi टोडेय तो हम इसको तोड़ेय, तो doesn't do Lakeoure to the power 3 by montas सकते हैं इसको ब्रैकेट में से लिख सकते हैं इंटू इस पूदी पॉबर फोर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं तो अब यहां पर दिखे यहां भी लिखा है थर्टीन लिखा है ठीक है तो थर्टीन लिखा है तो हम इसको किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं 3 को तो हमने कुछ नहीं किया है लाइज़ इस इस यहाँ लिख देंगे इन्टू इस ब्रैकेट क्लोस इन्टू एक्स रूदी पावर 4 बाई रूट 13 एक्स रूदी पावर 2 ठीकेट यह और यह आपका यहाँ पे तो हमने लिख सकते हैं अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा इसको आपका क्या करेंगे यहां पर लिख दिया है और इसको हम इससे दिवाइड करेंगे तो इतना हमारा अंसर यहाँ पर आएगा ठीक है यहां डिवाइड का के से तो पावर क्या हो जाएगा सब्ट्रैक्ट हो जाएगा ठीक है के लिए नेच्ट देखते हैं यहाँ पे अब यहाँ पे इसको पहले डिवाइड के फार्मट लिख ले 1, 2, 5 Y स्क्वाइर by 5Y ठीक है अब हम देखते हैं किसको प्रेक डाउन करेंगे तो हम इसको यहाँ पर प्रेक डाउन करेंगे ठीक है तो हम इसको यह क्या लिखे लिखा है 125 है तो हम इसको क्यूब रूट के फॉर्म में लिख देते हैं रूट हम इसको लिख सकते हैं 5 into 5 into 5 ठीक है और यहां पर हम लिख सकते हैं into y square by 5 y square हम यहां पर लिखेंगे ठीक है अब यहां पर आपको ध्यान देना है कि हम यह क्या है 5 into 5 हो जाएगा तो यहां पर आप लिख सकते हैं यह 5 और यह 5 पर पेर बन रहा है तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे तो क्या हो यहां पर बच जाएगा और यहां पर बच जाएगा तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं तो इसको हमने क्या किया है इस दो रूट को हमने यहां पर यहां पर लिखा अब क्या बचा मेरा है यहां पर इन्टू वाई को पावर टू और अब यहां यहां पर यहां पर बचा है तो तो पहले हम इसको डिवाइट के फार्मेंट में रिख लेते हैं 49p to the power 3 by minus 7 root 7p square ठीक हैंट्स अब हमको यहाँ पर देखना है कि हम किसको ब्रेक कर सकते हैं आगे फार्दा सॉल्व करें ले ठीक है तो हम इसको खुछ ब्रेक कर नहीं सकते हैं तो हम इसको करें ठीक है तो हम इसको लिख सकते हैं 7 into 7 7, 7 जा 49 into p to the power 3 by minus 7 root 7p square में यहाँ पर लिख सकते हैं ठीक है अब यह 7 और यह 7 यहाँ से cancel हो जाएगा ठीक है और यह और यह भी cancel हो जाएगा यहाँ पर तो देखे क्या बच जाएगा उपर हम बचा 7 by नीचे बचा minus root 7 आपका बचा और जब हम इसको और इसको solve कर देंगे तो क्या बचेगा मेरा यहाँ पर p बचेगा ठीक है अभी भी हम इसको आगे further solve कर सकते हैं कैसे क्योंकि हम इहाँ पर 7 को लिख सकते है root 7 into 7 ठीक है तो यह हमारा कट जाएगा तो लिख देते हैं इसको और लिख सकते है root 7 into root 7 by minus root 7 और यहाँ पर p हमारा था ठीक है यह और यह आपका cancel हो गया ठीक है तो क्या बचा मेरा यहाँ पर minus root 7 p हमारा यहाँ पर बचा ठीक है यह p के उपर root नहीं है ठीक है ठीक है समझ में आया यह minus गहाँ चला गया उपर में चला गया और p यहाँ पर हो गया और यह root जो बचा था हमने यहाँ पर लिख दिया ठीक है तो आप यहाँ पर देखें कि आगे further आप solve कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं ठीक है अब यह सब तो बहुत ही simple है 14 Z to the power 6 by 14 Z to the power 3 by ठीक है यह वाला जो नंबर होता है किसके साथ हमेसा होता है यह super वालिक साथ हमेसा तो गैसे सिच का ध्यान देंगे ठीक है अब simply हमको यहाँ पर divide कर देना का हो जाएगा 14 जेट थूधी पावर 6vation यह वालत पुरा दिक प्रोल हो जाएगा और यहां पर 7 कि आज आजाएगा मुल्टिपलाई गा ठीक है तो यह क्या हो जाएगा 3 और 14 जेट थूधी पावर 3 सिपा ख जाएगा थीक है using 14 और 14 हो जाएगा आपका cancer ठीक अब यहां पर हम इसको डिवाइट कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा 3 और इसका इसका डिवाइट करें तो पावर क्या हो जाएगा हमारा subtract हो जाएगा तो बज़ेगा z to the power 3 यानि 6-3 यहां पर हमारा 3 हो ज़ेगा तो क्या आज़र आया 3 z to the power 3 ठीके च्ट्स तो चलिए देखते हैं next question क्या है divide फ्री से हमको क्या करना है यहाँ पर divide करना है तो पहले हम इसको divide के format में लिख ले 6 x to the power 3 minus 4 x square plus 8 x by 2 by 3 x ठीक है अब हम क्या करते हैं सबको हम अलग-अलग कर लेंगे आपको ठीक है तो लिखते हैं 6 x to the power 3 by 2 by 3 x ठीक है minus 4 x to the power 2 by 2 by 3 x plus 8 x by 2 by 3 x ठीक है इस तरह हम सबको पहले अलग-अलग कर लेंगे ठीक है अब हम इसको solve करेंगे आप यहाँ पर दिखे क्या होगा यह क्या वाज़ाएगा इसका reciprocal हो जाएगा यह भी reciprocal हो जाएगा यह भी reciprocal हो जाएगा यह भी reciprocal हो जाएगा क्यों क्यों यहाँ पर divide का case ठीक है तो चलिए हम आप लिख देते हैं इन्टू 3 by 2 x हो जाएगा चीक है अब प्लस 8 x इन्टू 3 by 2 x ठीक है यहाँ पे हमारा x छूट गया था ठीक है अब हम इसको solve करेंगे इद्धान दिजाएगा इनीचे वाला हमसे क्या हो जाता है रेसिप्रोकल हो जाता है और यहाँ पे जो भी variable रहेगा वो किसके साथ जा ठीक है अब यहाँ पे हम कट कपके देख लेते हैं 2 एंजा 2, 2 3 जा 6 ठीक है पर नमबर नमबर को काट ले 2 एंजा 2, 2 2 जा 4, 2 जा 2 और 2 4 जा 8 ठीक है यह हमारा कट हो गया अब हम इसको solve करेंगे ठीक है करेंगे ठीक है ठीक है अब यहाँ मेरा कितना है 2 है 2 3 जा 6 ठीक है यहाँ दिखेंगे एक्स का पाउर कितना है 2 और यहाँ 1 है सिर्फ हमारा यक्स बचेगा ठीक है प्लस 4 रिजा 12 भारा यहाँ पर होगा और यक्स यहाँ पर फिर से cancel हो जाएगा यहाँ पर कुछ ए एक्स दिखने की जरुबद नहीं है पाउनसर क्या गया 9 एक्स स्क्वाइर माइनस 6 एक्स प्लस 12 मेरा पाउनसर ठीक है नेक्स पोचल देखते है फिर समें इसको प्लस 1 भाई माइनस 1 भाई 3 ठीक है अब हम सबको अलग अलग यहाँ पर कर लेते हैं वाई का पावर 2 भाई माइनस 1 भाई 3 वाई माइनस 5y by minus 1 by 3 y प्लस 1 by minus 1 by 3 y ठीक है हमने यहाँ पर सबको अलग-अलग कर लिया ठीक है अब चलिए हमें हम यहाँ पर इसका हमको करना है ठीक है तो हो जागा क्या y का square और into इसका जब हम रेचिव प्रोकल करें तो यह y किसके साथ है उपर वाले के साथ है तो आपको यहां पर वाई दिखने के जरु文त नहीं कहीं होते हैं तो क्या हो जाएगा मॉइनस थ्रीजा हाँ पर होगा ठीक है प्लस यहां पर आ माइनस 5y इंट्यो अब अब कुetts सोचने के जरुब्स दrei दीजे, minus 3 by y, ठीक है, plus यहाँ पर, अब हमें हाँ पर क्या लिखेंगे, 1 into हमें हाँ पर क्या लिखेंगे, यह जी सेम, minus 3 by y हमें हाँ पर लिखेंगे, ठीक हैंट्स, अब चलिए हम solve कर लेते हैं, तो यहाँ पर क्या बचेगा, minus 3y, बचेगे, यहाँ y को पावर क्या है, 2 है मतलब हमन है है तो क्या हो जाएगा सब्ट्राइब हो टो क्या बंचेगा और सी हमारा है थिखेंगे टिक है यहां के सथ सीधे यहां कटेगा तो कुछ है नहीं और यहां प्लस है और यहां पर माइनस आप साइन का जबूर ध्यान देंगे आप ठीक है तो क्या होगा है प्लस माइनस माइनस 3y हमारा यहां पर ठीक है तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट कोशन क्या है 18a3-12a2 प्लस 9a by 3a ठीक है इसको हम पहले डिवाइड के लिख ले 18a3-12a2 प्लस 9a by 3a हम यहां पर ठीक है अब हम क्या करते हैं अलग-अलग कर लेते हैं सब को तो 18a3-3a-12a2 by 3a-12a2 plus 9a by 3a ठीक है अब हमको यहां पर सिंपली कट कर देनाは ठीक है यहां फ्राक्ष्टन में तो नहीं है कमकर आप रिसीद प्रोकल करनेगे ज़रुबर नहीं हम यहां पर कब रिसीद प्रोकल करेंगे जब यहां पर नीचे हमको फ्राक्षन में ठीक है और यहां पर क्या बचा दिखिए 6 और यहां पर 3 है और यहां पर है तो यहां पर क्या हो जाएगा 3-1 कितना हो जाएगा 2 यह नहीं 6a क्या हो जाएगा 6a2-4a-3 यहां पर क्या है तो यहां पर मेरा क्योशन 2 खतम हुआ और यहां पर